दोस्तों, आज हम लोग इंग्लैंड के first prime minister Robert Walpole के बेटे Horace Walpole की एक Gothic novel the Castle of Otranto a Gothic Story को पढ़ेंगे। दोस्तों, माना जाता है Horace Walpole के इसी the castle of Otranto से ही Gothic Novel की शुरुआत हुई थी, जिसे 1764 में पब्लिश किया गया था। पर दोस्तों, जब Horace Walpole अपने इस वर्क को पब्लिश करवा रहे थे तो उन्होंने कहा था कि ये मेरा ओरिजिनल वर्क नहीं है, इसे मैंने ट्रांसलेट किया है। ये दरअसल इटालियन राइटर मोराल्टो का ओरिजिनल वर्क था, जिसे विलियम मार्शल ने ट्रांसलेट किया था और फिर मैंने विलियम मार्शल के वर्क को ट्रांसलेट किया है। पर दोस्तों, Horace Walpole की ये बात कुछ हद तक झूठ थी। दोस्तों, ये उस टाइम का एक फैशन था, अपने किसी वर्क को किसी दूसरे बड़े राइटर के वर्क का ट्रांसलेशन बताना। पर दोस्तों, हमें इन सभी बातों से कोई लेना देना तो वैसे है नहीं। तो आइए बिना समय गवाए the castle of Otranto के सभी कैरेक्टर से मिलते हैं। ये है इस कहानी का पहला कैरेक्टर, इसका नाम है मैनफ्रेड। ये कैसल ऑफ ओट्रेंटो का लॉर्ड है और इस कहानी का एंटागनिस्ट है। ये है हिपोलिटा, मैनफ्रेड की वाइफ। दोस्तों, इन दोनों के दो बच्चे हैं, एक बेटी है, इसका नाम है मेटिल्डा। दोस्तों, इस कहानी के अंत में मैनफ्रेड मेटिल्डा का मर्डर कर देता है और दूसरा एक बेटा है जो मेटिल्डा से छोटा है, इसका नाम है कॉनराड, इसकी उम्र पंद्रह साल है। दोस्तों, कॉनराड की मौत कहानी की शुरुआत में ही कॉनराड की शादी वाले दिन ही हो जाती है। ये है ऐशाबेला, ये कॉनराड की मंगेतर है। ये है थियोडोर, इस कहानी का हीरो। दोस्तों, जब थियोडोर छोटा था तभी जंगली डाकुओं ने थियोडोर को किडनैप कर लिया था और अपने पास बंदी बना लिया था। और दोस्तों, अभी ये थियोडोर अभी एक किसान है और इस कहानी के अंत में थियोडोर की शादी आइसाबेला के साथ हो जाती है। ये है फ्रेयर जेरोम, ये थियोडोर का पिता है, पर थियोडोर और फ्रेयर जेरोम एक दूसरे को नहीं पहचानते हैं। दोस्तों, फ्रेयर जेरोम अभी एक चर्च का पादरी है। ये है एल्फेंसो, ये कैसल ऑफ ओट्रेंटो का फॉर्मर रूलर था, पर मैनफ्रेड के ग्रैंडफादर ने एल्फेंसो से धोखे से राजगद्दी छीन ली थी। दोस्तों, अभी एल्फेंसो इस कहानी में वैसे तो जीवित नहीं है, पर इस कहानी में एल्फेंसो का भी एक अहम रोल है। दोस्तों, कैसल ऑफ ओट्रेंटो में एल्फेंसो का एक बहुत ही बड़ा स्टैचू मौजूद है। दोस्तों, कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ और बातें बता देता हूँ जिससे कहानी को समझने में आसानी होगी। दोस्तों, ये फ्रेयर जेरोम ने अल्फेंसो की बेटी से शादी की थी, तो इस हिसाब से कैसल ऑफ ओट्रेंटो का असली वारस थियोडोर है। और मैनफ्रेड की फैमिली पे एक भविष्यवाणी की गई थी कि जब तक अल्फेंसो का असली वारिस बड़ा नहीं हो जाता है तभी तक कैसल ऑफ ओट्रेंटो का राजगद्दी मैनफ्रेड की फैमिली के पास रहेगा। तो चलिए दोस्तों, अब इस कहानी को शुरू करते हैं। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है मैनफ्रेड से, जो कि अभी कैसल ऑफ ओट्रेंटो का लॉर्ड है।
मैनफ्रेड अपने बेटे कॉनराड की शादी को लेकर काफ़ी खुश है। दोस्तों, कॉनराड की शादी प्रिंसेस आइसाबेला के साथ होने जा रही है, लेकिन कॉनराड की जिस दिन शादी थी उसी दिन उसकी डेथ हो जाती है, क्योंकि मैनफ्रेड के महल के अंदर Castle of Otranto का फॉर्मर रूलर एल्फेंसो का बड़ा सा स्टैचू था और उस स्टैचू का हेलमेट कॉनराड के शादी वाले दिन ही कॉनराड पे गिर जाती है और वहीं कॉनराड की मौत हो जाती है। और जैसे ही कॉनराड की मौत होती है, वहाँ पर मौजूद जितने भी लोग थे उनमें एक अफवाह फैल जाती है कि कॉनराड की मौत उस भविष्यवाणी के कारण हुई है। दोस्तों, यहाँ पर वही भविष्यवाणी की बात हो रही है जो मैनफ्रेड के फैमिली के लिए की गई थी। और अब मैनफ्रेड को डर लगने लगा है कि कहीं उसके हाथ से Castle of Otranto का राजगद्दी ना चले जाए। दोस्तों, मैनफ्रेड को अपना राजगद्दी बचाने के लिए उसको एक वारिस की ज़रूरत थी और मैनफ्रेड ने सोचा कि अब उसकी वाइफ हिपोलिटा में उतनी क्षमता नहीं है कि वो एक और बच्चे को जन्म दे सके। तो मैनफ्रेड ने डिसाइड किया कि वो अपनी वाइफ को डाइवोर्स देगा और अपने बेटे कॉनराड के मंगेतर से शादी करेगा, जो कि मैनफ्रेड से काफ़ी छोटी थी और बच्चे को जन्म देने लायक थी। और जब आइसाबेला को ये बात पता चलता है तो आइसाबेला थियोडोर के हेल्प से वहाँ से भाग जाती है और जाके एक चर्च में छुप जाती है, जहाँ का पादरी फ्रेयर जेरोम था। पर मैनफ्रेड ने थियोडोर को पकड़ लिया था और मौत की सज़ा भी सुना दी थी। और जब फ्रेयर जेरोम मैनफ्रेड के पास आता है और मैनफ्रेड को समझाता है कि वो जो कर रहा है वो गलत है और अभी भी उसके पास समय अपनी गलती को सुधारने के लिए, पर यहाँ उल्टा ही मैनफ्रेड फ्रेयर जेरोम को समझाने लगता है कि तुम मेरा और हिपोलिटा को डाइवोर्स करवाने में मदद करो। दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि थियोडोर को मौत की सज़ा सुना दी गई है और जब थियोडोर को मारा जा रहा था तब फ्रेयर जेरोम भी वहाँ मौजूद था। और थियोडोर को मौत की सज़ा देने से पहले जब उसके कपड़े उतारे जा रहे थे तब फ्रेयर जेरोम ने थियोडोर के पीठ पर एक निशान देखा और उस निशान को देखते ही फ्रेयर जेरोम थियोडोर को पहचान लिया कि वो तो उसका बेटा है जिसे जंगली डाकुओं ने किडनैप कर लिया था। और जैसे ही फ्रेयर जेरोम अपने बेटे को पहचानता है वो मैनफ्रेड के पैरों में गिर जाता है और अपने बेटे के जान को बख्श देने की भीख मांगने लगता है। और फ्रेयर जेरोम ऐसा करे भी क्यों नहीं, आखिर फ्रेयर जेरोम थियोडोर का बाप है, वो भी आज इतने सालों के बाद मिला है। और जैसे ही मैनफ्रेड को पता चलता है थियोडोर फ्रेयर जेरोम का बेटा है, मैनफ्रेड फ्रेयर जेरोम से एक डील करता है। मैनफ्रेड कहता है फ्रेयर जेरोम से, मुझे पता है प्रिंसेस इसाबेला तुम्हारे चर्च में छुपी है, तुम जाओ उसे लेकर आओ और बदले में अपने बेटे को लेकर जाओ। और अब इधर मैनफ्रेड ने थियोडोर को अपने महल के एक टावर में लॉक कर दिया, लेकिन उसकी खुद की बेटी मेटिल्डा ने थियोडोर को वहां से फ्री कर दिया क्योंकि मेटिल्डा थियोडोर से प्यार करती थी। और जैसे ही थियोडोर उस टावर से निकलता है वो सीधा भागते हुए अपने पिता फ्रेयर जेरोम के चर्च में जाता है और वहां से इसाबेला को अपने साथ भगाते हुए एक गुफा में ले जाता है और उस गुफा को बाहर से ब्लॉक कर देता है। दोस्तों, अब इधर मैनफ्रेड के पास एक नाइट आता है, वो एक बहादुर योद्धा था, इसका नाम था फ्रेडरिक। फ्रेडरिक मैनफ्रेड को कहता है कि तुम जिस लड़की को ढूंढ रहे हो उसे मैं तुम्हारे पास वापस लेकर आऊँगा।
दोस्तों, ये फ्रेडरिक कोई और नहीं आयसाबेला का पिता है, लेकिन फ्रेडरिक को ये बात पता नहीं है कि जिस लड़की को वो लाने की बात कर रहा है वो उसकी बेटी है। दोस्तों, सबको लगता था कि फ्रेडरिक की मौत बहुत पहले हॉलीलैंड में ही हो चुकी थी और जब फ्रेडरिक उस गुफा के पास जाता है और थियोडोर से लड़की को वापस करने के लिए बोलता है तो थियोडोर को लगता है कि ये मैनफ्रेड का आदमी है और थियोडोर फ्रेडरिक से युद्ध करने लगता है और फ्रेडरिक को थियोडोर घायल कर देता है। तभी आयशा बेला की नज़र अपने पिता पे जाती है और आयशा बेला इस युद्ध को रोक देती है। दोस्तों, आयशा बेला और थियोडोर फ्रेडरिक को कैसल लेकर आते हैं और उन्हें उनके जख्मों का इलाज करवाते हैं। दोस्तों, इधर मैनफ्रेड को भी पता चल गया है कि आयशा बेला का पिता फ्रेडरिक है। मैनफ्रेड फ्रेडरिक के पास आता है और उन्हें बोलता है कि तुम अपनी बेटी की शादी मुझसे करवा दो, पर फ्रेडरिक मना कर देता है। लेकिन उसी समय फ्रेडरिक की नज़र मेटिल्डा पे पड़ती है और फ्रेडरिक बोलता है कि मैं तुम्हारी शादी आयशा बेला से करवा दूंगा, पर तुम्हें अपनी बेटी की शादी मुझसे करवानी होगी। और मैनफ्रेड तुरंत इस बात पे राजी हो जाता है, लेकिन मेटिल्डा तो थियोडोर से प्यार करती थी और मेटिल्डा गुस्से से वहाँ से चले जाती है। और तभी वहाँ पर मैनफ्रेड का एक सैनिक आता है। वो सैनिक मैनफ्रेड से कहता है कि मैंने आयसाबेला को चर्च में चुपके से थियोडोर से मिलते देखा है और मैनफ्रेड को इस बात पे बड़ा गुस्सा आता है। मैनफ्रेड अपना चाकू लेकर चर्च में जाता है और उस टाइम पे जो भी लड़की थियोडोर के साथ थी उसे मार देता है। दोस्तों, वो लड़की कोई और नहीं, उसकी बेटी मेटिल्डा थी। दोस्तों, अब मैनफ्रेड का कोई भी वारिस नहीं बचा है और वह इस दुख से कभी उभर नहीं पाता है और वह Castle of Otranto का लॉर्डशिप उसका असली वारिस थियोडोर को दे देता है और अपने साथ अपनी वाइफ को लेकर जंगल में चला जाता है अपने कर्मों का पश्चाताप करने के लिए। और आयसाबेला की शादी थियोडोर से हो जाती है और इसी तरह ये Gothic Romance का एंड होता है। दोस्तों, हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।